gautom gambhir की इन तीन बेवकूफियों की वजह से भारत ने गंवाया वनडे सीरीज। तीसरे मैच में 110 रन से बुरी तरह हारी TeamIndia. RohitSharma को भी नहीं हुआ यकीन, श्रीलंका के खिलाड़ियों ने चढ़ाया। बीच मैदान पर हुआ हाई वोल्टेज ड्रामा। पहले सिराज से भड़ गया लंका का खिलाड़ी, फिर विराट को चढ़ाया। एक बार फिर भड़क गए Viratkohli, कैमरे और अंपायर के सामने ही याद दिलाई हैसियत। अगर RohitSharma की बात मान लेते gautom gambhir तो नहीं मिलती हार, एक नहीं बल्कि लगातार कई सारी गलतियां करते गए गंभीर। लेकिन अब भड़क उठा रोहित का गुस्सा, बांग्लादेश के खिलाफ खुद चुनेंगे टीम। यकीन करना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन सच यही कि भारतीय टीम, जिसको कि दुनिया की टीमों को रुलाने के लिए जाना जाता है, जिस टीम के आगे अच्छी अच्छी टीमें घुटने पर आ जाती है, सरेंडर कर जाती है, जिस टीम में RohitSharma जैसा खतरनाक बल्लेबाज है, जिसमें Viratkohli खेलते हैं, उस टीम को श्रीलंका जैसी कमजोर टीम ने 10-20 रन से नहीं बल्कि 110 रन से बुरी तरीके से हरा दिया। भारतीय टीम की रीढ़ की हड्डी पूरी तरीके से श्रीलंका के गेंदबाजों ने तोड़कर रख दी। केवल और केवल RohitSharma ही ऐसे बल्लेबाज रहे जो कि श्रीलंका पर हावी हो पाए। बाकी के बल्लेबाज थर-थर कांप रहे थे। उनको समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर कैसे श्रीलंका की घातक गेंदबाजी का सामना किया जाए। किसी ने सपने में भी नहीं सोचा होगा कि इस तरीके से TeamIndia को 27 साल बाद वनडे में श्रीलंका जाकर सीरीज गंवानी पड़ जाएगी, क्योंकि सूर्य कुमार यादव ने वनडे सीरीज से पहले ही श्रीलंका को टी ट्वेंटी में बुरी तरीके से हराया। उम्मीद थी कि जैसा कमाल सूर्य ने किया वैसा ही धमाल भारतीय टीम वनडे में करके दिखाएगी और तहलका मचा देगी, मगर ऐसा हो नहीं पाया। पहले मैच से TeamIndia का कॉन्फिडेंस लड़खड़ाता नजर आया। दूसरे मुकाबले में भी gautom gambhir ने कई सारे अजीबोगरीब फैसले लिए और तीसरे मुकाबले में भी गौतम की गलतियों की कीमत टीम को चुकानी पड़ी। gautom gambhir की तीन कौन सी गलतियां रही जिनकी वजह से भारत को मुश्किल में फंसना पड़ा, पूरी कहानी आपको इस वीडियो में बताते हैं। बतौर हेड कोच gautom gambhir ने सीरीज में कई बड़ी गलतियां की, जिसमें सबसे पहला उन्होंने सभी मुकाबलों में बल्लेबाजों के बल्लेबाजी क्रम को बदला, जबकि इसके अलावा खराब प्रदर्शन के बाद भी गेंदबाजी में बदलाव नहीं किया गया। वहीं तीसरे मैच में शानदार फॉर्म में चल रहे अर्शदीप सिंह को प्लेइंग 11 में मौका नहीं दिया गया। क्या सोचकर gautom gambhir ने ऐसा किया, किसी को समझ में नहीं आया। रियान पराग को लेकर हर कोई आवाज उठा रहा था कि ऐसे खिलाड़ी को तो टीम में शामिल किया जाना चाहिए और उनको मौका भी मिला, मगर जिस खिलाड़ी को बाहर होना चाहिए था उसको अंदर रखते हुए दूसरे खिलाड़ी को बाहर करते हुए शिवम दुबे का प्रदर्शन खराब था। माना जा रहा था कि उनको बाहर किया जाएगा, लेकिन अर्शदीप सिंह को बाहर कर दिया गया। इस मैच में शिवम दुबे की अगर गेंदबाजी की बात करें तो उन्होंने 4 ओवर गेंदबाजी की और एक भी विकेट उनके नाम नहीं रहे। वहीं जब बारी बल्लेबाजी की आई तो शिवम दुबे का बल्ला पूरी तरीके से खामोश हो गया और 9 रन बनाकर दुबे पवेलियन चले गए, जिसकी वजह से TeamIndia की मुश्किल बढ़ती चली गई और भारतीय टीम को हार मिली। यह हार इतनी बड़ी है कि RohitSharma भी सोच रहे होंगे कि किन खिलाड़ियों और कोच के बीच फंस गया। बताया जा रहा है कि बांग्लादेश के खिलाफ RohitSharma खुद टीम तैयार करेंगे और gautom gambhir की मनमानी नहीं चलने वाली। पूरी सीरीज में देखा गया कि शुरुआत में gautom gambhir ने कई सारे बदलाव किए। पहले उन्होंने टी ट्वेंटी cricket में बदलाव किया जो कि काफी हद तक सफल रहा, लेकिन 20 ओवर के गेम और 50 ओवर के गेम में काफी ज्यादा फर्क होता है। gautom gambhir को भी यह बात समझनी होगी कि दोनों एक जैसे नहीं हो सकते। वाकई में जिस तरीके का प्रदर्शन भारतीय टीम का वनडे में देखने को मिला वो हैरान करने वाला था। कभी भी TeamIndia इतनी लाचार और कमजोर दिखाई नहीं पड़ी। इसलिए लोग सोशल मीडिया पर gautom gambhir की आलोचना कर रहे हैं और कह रहे हैं कि RohitSharma के साथ gautom gambhir को बहुत अच्छे तरीके से कॉम्बिनेशन बनाना होगा ताकि टीम का चयन सही तरीके से हो सके और आगे चैंपियंस ट्रॉफी में भारतीय टीम मजबूती के साथ आगे बढ़े और कमाल करके दिखाए। दोस्तों, आपका क्या मानना है, श्रीलंका के खिलाफ सीरीज में हार की असली वजह क्या रही? कमेंट में बताएं।